दोस्तों गूगल Play Store सबके मोबाइल में होता है, लेकिन क्या आपको पता है इस गूगल Play Store से आप अपने मोबाइल का Storage problem परमानेंटली सॉल्व कर सकते हैं। सही सुना दोस्तों आपने, इस गूगल Play Store के अंदर तीन ऐसे खुफिया फीचर दिए हैं जिसे दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल के अंदर अप्लाई करते हैं तो आपके मोबाइल का जो Storage problem है ये परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा। ज़िंदगी में कभी भी दोस्तों आपके मोबाइल का स्टोरेज फुल होने का नाम तक नहीं लेगा अगर आप Play Store की ये तीनों ट्रिक को अपने मोबाइल के अंदर अप्लाई कर देते हैं। बार बार दोस्तों आपने देखा होगा स्टोरेज फुल हो जाता है, फिर हमें वीडियो फाइल्स फोटोज़ वगैरह डिलीट करके अपने मोबाइल का स्टोरेज खाली करना पड़ता है। तो ये चीज़ दोस्तों अब आपको करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ तीन ट्रिक अपने मोबाइल के Play Store में अप्लाई कर दो, आपके मोबाइल का स्टोरेज ज़िंदगी में कभी भी फुल नहीं होगा। तो अगर आप भी अपने मोबाइल के स्टोरेज प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो ये वीडियो दोस्तों पूरा देखना, वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं आखिर इस Play Store के अंदर कौन से तीन कमाल के खुफिया फीचर दिए हैं जिससे आप अपने मोबाइल का जो Storage problem है इसे परमानेंटली सॉल्व कर सकते हैं, जिससे आपके मोबाइल का जो स्टोरेज है वो ज़िंदगी में कभी भी फुल नहीं होगा अगर आप ये तीनों ट्रिक अप्लाई कर लेते हैं। ठीक है, तो ये तीनों ट्रिक चलिए दोस्तों मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने मोबाइल के अंदर ये जो गूगल Play Store है इसे ओपन कर लेना है इस प्रकार से। ठीक है, Play Store को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर दोस्तों जो सबसे पहला ट्रिक है उसके लिए आप क्या करेंगे, ये जो आपका प्रोफाइल यहाँ पर दिख रहा है इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मैनेज ऐप एंड डिवाइस, आप देख सकते हैं, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपका जो स्टोरेज है वो आपको देखने को मिल जाएगा कितना जीबी यूज़ हो गया है और कितना जीबी खाली है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, मैनेज के ऊपर जो है क्लिक कर देना है। मैनेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल के अंदर जितने भी ऐप इंस्टॉल्ड हैं वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इंस्टॉल्ड के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नॉट इंस्टॉल्ड को सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, इसे जैसे ही दोस्तों आप सेलेक्ट करेंगे अब यहाँ पर दोस्तों आपको वो सभी ऐप देखने को मिल जाएगा जो ऐप दोस्तों आपने पहले ही डिलीट कर दिया है। यानी कि दोस्तों आपने अपने मोबाइल के अंदर पहले ही दोस्तों ऐप को इंस्टॉल करके काम होने के बाद डिलीट कर दिया है, वो ऐप भी दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। मेरे फ़ोन के अंदर अभी फ़िलहाल चार है क्योंकि मैंने यहाँ से बहुत से ऐप कम से कम दोस्तों 200 से 300 ऐप को जो है डिलीट कर दिया है। ठीक है, तो इस समय सिर्फ और सिर्फ चार दिखा रहा है, आपके फ़ोन में 200 से 300 से ज़्यादा ऐप भी हो सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, एक एक को इस तरह से जो है सेलेक्ट करना है, जैसा कि आप देख लीजिए। ठीक है, यहाँ पर जितने भी ऐप आ रहे होंगे सबको आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर डिलीट का बटन आएगा, इस पर क्लिक करके आपको यहाँ से जो है इसे डिलीट कर देना है, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, जैसे दोस्तों आप इन्हें डिलीट कर देंगे फिर उतना जो है आपके mobile का Storage खाली हो जाएगा और फुल होने का नाम तक नहीं लेगा, ठीक है। जितने भी ऐप आप डिलीट करते हैं दोस्तों यहाँ से भी आपको डिलीट करना होता है, जिससे आपके mobile का Storage ज़्यादा से ज़्यादा फ्री रहेगा, ठीक है। तो ये पहला ट्रिक दोस्तों आपको अपने mobile के Play Store में अप्लाई करना है, जिसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से जो है बैक कर देना है, ठीक है। बैक करने के बाद दोस्तों अब मैं आपको दूसरा हिडन फीचर बता देता हूँ, जिससे करने के बाद दोस्तों आपके mobile का जो बार बार खुद से ही दोस्तों Storage फुल हो जाता था, यानी कि बहुत बार ऐसा होता है कि हम अपने mobile के अंदर ना एक्स्ट्रा कोई गेम डाउनलोड करते हैं, ना ही कोई ऐप डाउनलोड करते हैं, ना मूवी रखते हैं, फिर भी हमारे mobile का Storage ऑटोमेटिक भरता रहता है, भरते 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 पूरा फुल हो जाता है, ठीक है। तो ये अक्सर लोगों के mobile में होता है। लेकिन दोस्तों अगर आप ये सेकेंड ट्रिक अप्लाई कर लेंगे तो ऐसा दोस्तों आपके mobile के अंदर नहीं होगा और ना ही आपके फ़ोन का Storage फुल होगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, वापस से आपको प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर देना है और इस बार दोस्तों आपको आना है सेटिंग्स के अंदर, ठीक है। सेटिंग्स के अंदर आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नेटवर्क प्रेफरेंसेस, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों जो सेकंड हिडन फीचर दिया हुआ है वो है दोस्तों ऑटो अपडेट ऐप्स, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों होता क्या है, खुद से कैसे आपके फ़ोन का Storage फुल हो जाता है, चलिए मैं आपको समझा देता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों देखोगे तो मैंने बहुत से ऐप को जो है डाउनलोड कर रखा है और ये सभी ऐप कहाँ से डाउनलोड हुए हैं, गूगल Play Store से, ठीक है। और हर दिन दोस्तों इनका छोटा मोटा अपडेट आता रहता है। किसी ऐप का 100 एम बी का अपडेट आ जाएगा, किसी ऐप का 500 एम बी का आ जाएगा, किसी ऐप का जो है 50 एम बी का आ जाएगा। ऐसे दोस्तों ऑटोमेटिक अपडेट आते हैं और यहाँ से दोस्तों ऑटोमेटिकली जो अपडेट है ये भी हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर इसे हमने ओवर एनी नेटवर्क पर सेट कर रखे रखा है, जिससे खुद से ही दोस्तों हमारे फ़ोन का Storage फुल हो जाता है, क्योंकि जब भी कोई ऐप अपडेट होगा तो उतना स्पेस जो है आपके mobile का चला जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, ओवर एनी नेटवर्क पर नहीं रखना है इसे, इसे डोंट ऑटो अपडेट पर सेट करना है और ओके कर देना है। जिसके बाद दोस्तों ऑटोमेटिक आपके फ़ोन का Storage फुल नहीं होगा और ऑटोमेटिक ये जो ऐप जो है अपडेट हो जाते थे वो चीज़ भी दोस्तों आपके mobile के अंदर नहीं होगा, समझ गए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसे आपको अपने mobile के अंदर अप्लाई कर लेना है। जिसके बाद दोस्तों मैं आपको Play Store का तीसरे नंबर का हिडन और कमाल की ट्रिक बता देता हूं, जिससे दोस्तों तुरंत के तुरंत आपके mobile का जो Storage है वो बहुत सारा जो है खाली हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, ये जो Play Store आपको दिख रहा है इसी के ऊपर इस तरह से लॉन्ग प्रेस करना है। यहाँ पर आई बटन आएगा, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने इस तरह से दोस्तों जो सेटिंग्स है ये ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको Storage देखने को मिलेगा, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है।
इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों होता क्या है, कई बार Play Store ना हमारे मोबाइल के अंदर बहुत से कैश फाइल को जमा कर देता है, जो कि जो कि मतलब उसकी साइज़ जो है एक जी बी, दो जी बी, तीन जी बी, चार जी बी तक पहुँच जाता है। तो हमने तो इसे पहले से ही डिलीट कर रखा है, तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर दिखा रहा है। लेकिन दोस्तों आपने अगर कभी डिलीट नहीं किया होगा तो दो जी बी, चार जी बी, छः जी बी, आठ जी बी से भी ज़्यादा जो है आपकी मोबाइल में कैश फाइल जमा होगा। तो इसे दोस्तों आपको यहाँ से डिलीट कर देना है। डिलीट करने के लिए क्लियर फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लियर कैश के ऊपर क्लिक करना है। आपको पूरा डाटा क्लियर करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जो कैश फाइल है इसे डिलीट करना है। ये जो कैश फाइल है ये हमारे फ़ोन का कचरा होता है, इससे दोस्तों आपका ना कोई फ़ोटो, ना कोई गेम, ना कोई ऐप डिलीट होगा, ठीक है। तो इससे बिंदास होकर आप डिलीट कर दीजिए। तो ये चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पर Play Store के अंदर ये तीनों ट्रिक अप्लाई करना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक एडवांस में टिप्स दे देता हूँ, जिसे अगर आप अपने मोबाइल के अंदर इम्प्लीमेंट करते हैं तो आपके मोबाइल का स्टोरेज ज़िंदगी में कभी भी फुल नहीं होगा, ठीक है। तो इसके लिए बस आप अपने मोबाइल का सेटिंग ओपन करेंगे, नीचे आएंगे, यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग, इसे ओपन करना है। उसके बाद नीचे आपको डेवलपर ऑप्शन के अंदर चले आना है। अब इसमें दोस्तों आपको एकदम नीचे चले आना, नीचे आएंगे तो यहाँ पर एक कमाल का सेटिंग दिया होता है, जैसा कि आपको मैं वो दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिए, force allow apps to write on external, इसे बस आपको ऑन करना है। अब आप अपने मोबाइल में एक छोटा सा कोई भी मेमोरी कार्ड लगा दीजिए, जिसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल के अंदर जब भी Play Store से कोई भी ऐप या फिर गेम डाउनलोड करेंगे तो ऑटोमेटिक दोस्तों मेमोरी कार्ड में डाउनलोड होगा। आपके मोबाइल का इंटरनल स्टोरेज ज़िंदगी में कभी फुल नहीं होगा, ठीक है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.